नमस्कार दोस्तों, आज के सूर्य में हम चर्चा करेंगे दिनांक 28 नवंबर 2024 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है गुरुवार का है, क्रोधी नाम संवत्सर है, सूर्य का दक्षिणायन चंद्रमा है, हेमंत ऋतु है, कार्तिक महीने की कृष्ण पक्ष की तेरहवीं तिथि है, नक्षत्र चित्रा है, योग सौभाग्य है। दिन का जो कर्ण है वो गर है और जो रात का कर्ण है वह भी गर है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा सुबह नौ बजकर बत्तीस मिनट से लेकर दस बजकर तिरपन मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट से लेकर बारह बजकर उनतालीस मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वो शुरुआत होगा दोपहर एक बजकर छत्तीस मिनट से लेकर दो बजकर सत्तावन मिनट तक और यमगंड काल प्रातः छह बजकर पचास मिनट से लेकर आठ बजकर ग्यारह मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन पे अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लिए। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है, यह चंद्रमा संपूर्ण दिन तुला राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा मंगल के साथ दृष्टि अधिष्ठित केंद्र योग करने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के चतुर्थ भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है और ये तकरार काफ़ी बढ़ भी सकती है। ध्यान रखिए, खुद पर कंट्रोल रखना आवश्यक होगा। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके स्वास्थ्य की समस्याएं भी सामने आ सकती है। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के षष्ठ भाव में स्थित चंद्रमा के साथ यह चंद्रमा दृष्टि अधिष्ठित केंद्र योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में आज के दिन ध्यान देना आवश्यक होगा। कार्य क्षेत्र से रिलेटेड छोटे मोटे स्ट्रेस टेंशन देखे जा सकते हैं।
इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के द्वितीय भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा दृष्टि अधिष्ठित केंद्र योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है आपके लिए महत्वपूर्ण साबित होगा, खास करके अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं, उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। यह तकरार थोड़ी बढ़ भी सकती है। खास करके अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो बड़े ट्रेड बिल्कुल भी नहीं करना। उसी प्रकार जो गर्भवती महिला है उन्होंने खुद के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के राशि में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा दृष्टि अधिष्ठित केंद्र योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके घर के जो लोग हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। ये तकरार काफ़ी बढ़ भी सकती है। ध्यान रखिए, घर पर किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम आज दिन नहीं करें। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के व्यय भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा दृष्टि अधिष्ठित केंद्र योग करने जा रहा है। दिन महत्वपूर्ण साबित होगा। आज का जो दिन है घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है। महत्वपूर्ण काम भी आप हाथ में ले सकते हो, लेकिन वो पूरे होने में कठिनाइयाँ सामने आ सकती है। किसी भी प्रकार की कमिटमेंट, प्रोमिसेस, डॉक्यूमेंटेशन रिलेटेड कोई भी काम आज के दिन नहीं करना। स्ट्रेस, टेंशन देखे जा सकते हैं। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के द्वितीय भाव में स्थित चंद्रमा के साथ यह मंगल कन्या राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के लाभ भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा दृष्टि अधिष्ठित केंद्र योग करने जा रहा है। आज के दिन आपके जो खर्चे रहेंगे उस पर ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। अनवांटेड खर्चे बहुत ज़्यादा हो सकते हैं। किसी भी प्रकार के इन्वेस्टमेंट या फिर खर्चे पर नियंत्रण रखना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के दशम भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा दृष्टि अधिष्ठित केंद्र योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है महत्वपूर्ण होगा। आपको स्वयं की भावनाओं के ऊपर कंट्रोल करना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड छोटे मोटे स्ट्रेस देखे जा सकते हैं। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय आज के दिन नहीं लेना।
इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के भाग्य भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा दृष्टि अधिष्ठित केंद्र योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके आज का जो दिन है स्ट्रेस टेंशन बहुत ही ज़्यादा देखा जा सकता है। घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है, आपके काम होने की संभावना बहुत ही कम दिखाई दे रही है। इस वजह से फ्रस्ट्रेशन, स्ट्रेस, टेंशन ज़्यादा देखा जा सकता है और उसके चलते कुछ गलत निर्णय भी आप ले सकते हैं, तो खुद पर कंट्रोल रखना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के अष्टम भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा दृष्टि अधिष्ठित केंद्र योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके आज के दिन आपके जो पैसे के खर्चे रहेंगे उस पर कंट्रोल करना, किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण इन्वेस्टमेंट नहीं करना, स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में भी ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के सप्तम भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा दृष्टि अधिष्ठित केंद्र योग करने जा रहा है। कार्य क्षेत्र से रिलेटेड स्ट्रेस टेंशन आज के दिन ज़्यादा देखे जा सकते हैं। आपके जो वरिष्ठ या फिर सहकर्मी होंगे उनके साथ जो बातें प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन है वो ज़्यादा हो सकती है, तो खुद पर कंट्रोल करना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के षष्ठ भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा दृष्टि अधिष्ठित केंद्र योग करने जा रहा है। आज आपका जो मूड है वो काफ़ी अच्छा देखा जाएगा, कॉन्फिडेंस भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा, लेकिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम की शुरुआत आज के दिन बिल्कुल भी नहीं करना, कमिटमेंट प्रॉमिसेस से दूर रहना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के अष्टम भाव में स्थित मीन राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के पंचम भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा दृष्टि अधिष्ठित केंद्र योग करने जा रहा है। स्वास्थ्य की समस्या आज के दिन ज़्यादा आ सकती है। उसी प्रकार किसी भी प्रकार के नए महत्वपूर्ण काम आज ही दिन बिल्कुल भी नहीं करना। दिन आपके लिए अशुभ फलदायी साबित होगा। तो दोस्तों, ये था दिनांक 28 नवंबर 2024 का संपूर्ण राशिफल। धन्यवाद।